यानि हम लोग percentage में करने वाले हैं, आज हम लोग revision करने वाले हैं, मैं बहुत सारे question लेके आया हैं आप लोगों के लिए, देखें एक question के list में one number पे है, ये है दो और ये है number three है, इसके आगे जो number है वो सायद मिट गया है, ये number one पे है, ये two है और ये number three है, आप लोगों को seller had some apples, he sell 40% apple and still has 420 apples original he had, यानि दो को दोस्तों जो कर रहा है, सबसे पहले जो apple है उसको मालों आप लोग X, कि उसके पास जो apple होगा, क्या होगा, X रुपे होगा, यानि X बचा होगा उसके पास apple, अब मुझे बता दीजिए कि हाँ पर उसने 40% जो apple है, तो 40% जो परसेंटे से अगर वो 40% लिकल जाता है, तो इसके पास कितने अभी बच गये हैं, कितने बचे हैं, 60% बचे हैं, 60% बचे हैं बस यही तो 60% लिकाल देना है, यानि 420 इं टू में क्यों हो जाएगा मेरे पास हंड़ेट अपन में क्या जाएगा यहीं तो मेरा यहां से लिकल जाएगा क्योंकि यहां पर 60 इस बज़ा से आया है क्योंकि उसने 40 परसेंट जो है ना पहले यूज कर दिया है तो उसका जो खताम हुआ यानि जो भी चीज होता है आपने जो पर्सेंटेज होती है हूंडडेट परसेंट में से उसने 40 परसेंट य्ज कर दिया है stuff का दिया है तो उसके पास कितना बचा हुआ है अभी हंडेट में से 40 निकल गया तो于 पास उसके पास कितना बचा हुआ है 60% बचा हुआ है अब जो बचा हुआ है उसमें 420 कह रहा है कि original 420 करना है into 100 कर दो upon 60 कर दो direct यहां से answer आ जाएगा 0 से 0 को cancel कर दो यहां से इसको cancel कर दो तो आ जाएगा answer आपका 7 question number 2 है इसे कैसे करना था आप लोगों को क्या करना है यहां पर X प्रतिशत of A दिया हुआ है equal to क्या दिया हुआ है Y प्रतिशत of B दिया हुआ है इस percentage का मतलब अपने आप में 100 होता है यानि X upon 100 यहां से आ जाएगा A यहां से हो जाएगा I upon 100 यहां से आ जाएगा B अब देखिए यहां से क्या होगा अगर मैं यहां से B लिकालना चाहता हूँ तो B equal to क्या जाएगा मेरा X upon में Y यहां पर आजाएगा A यहां से clear है अब देखिए इसके आगे हम लोग क्या कर सकते है Z of Z of क्या लिखा है B Z of B लिखा है न तो यहां से अगर मैं Z प्रतिशत लिकालने जाओं तो मेरे पास क्या जाएगा Z of क्या लिखा है B लिखा है B की जगा पे मेरे पास क्या है X into में Y A लिखा हुआ है यही है न मेरे पास B की जगा पे जो मैंने यह वाला चीज लिकाला है मैंने b की जगा पर इसे put कर दिया है अब देखे z equal to ये वाला part हो गया अब देखे यहाँ पर क्या दिया है परतिशत दिया है ने percentage दिया हुआ है तो मैं क्या करूँआ a equal to क्या हो जाएगा मेरे पास x, z upon में क्या हो जाएगा y और जो इसके साथ ये percentage लगा हुआ है ये चला जाएगा इसके into में यहाँ से ये लिकल क्या जाएगा और यहाँ से अगर मैं a find out करना चाहूँ तो a equal to क्या हो जाएगा x, z upon में क्या जाएगा y of a यानि a का ये लिकल जाएगा भाग यानि इसका option number जो होगा वो see हो जाएगा correct answer कैसे solve करना है अगर देखें कि ये कह रहा है कि एक से 70 के बीच में हमें unit digit क्या चाहिए 1 और 9 चाहिए तो आप लोगों को सबसे पहले जो unit digit 1 और क्या चाहिए मेरे को 9 चाहिए वो मेरे को ढूंडना पड़ेगा एक से लेके 70 के बीच में तो यहां से एक आजाएगा 9 आएगा 11 आएगा 19 आएगा और क्या आएगा 21 आएगा 39 आएगा 31 आएगा 49 आएगा 41 49 51 59 61 69 यही total हो गया है ना इस total को देखना है कि यह कितने जुर नंबर आ रहे कितने नंबर आ रहे 14 नंबर आ रहे काउंट करने के बाद 1234567891011121314 यानि 14 आ रहे अब मुझे इस 14 का परसेंटेज लिखालना है किसका लिखालना है इस 14 को मेरे परसेंटेज आया किसका हैगा 14 आपन किसका करना है मुझे total जो नंबर है न कहां था कितने नंबर था 70 था 70 कर देना इंटू क्या कर देना 100 कर देना ये 0 से ये 0 का कानि कतम साथ दूनी 14 आ जाएगा इसमें से मुझे परसेंटेज आजएगा 20 परसेंट एंसर बताइए बताइए मज़ा आगे कि निए तो ये क्या है यहाँ पर ही का होता है और इसकी जगा पर जो चीज मुझे लिकालना है उसे माली जे एक्स है अब देखे ये equal to क्या करना है, 20% दिया है, 20 upon में 100 कर सकते हैं, into कर देजे, यहाँ पर देखें क्या लिगा, 422.50, जरह मुझे यह बताए कि जब यहाँ से यह point हटेगा, तो इसके upon में क्या आजाएगा, 100 आएगा कि नहीं आएगा, आएगा ना, आएगा ना, इसके 100 में आजाएगा ना यहाँ पर आजाएगा, 100, अब देखें, यहाँ पर क्या करना है, यहाँ से अगर मैं solve करने जाएगा, तो x equal to कितना हो जाएगा, इसे जब मैं यहाँ से इस फाडे part को solve करना है, और फिर इसको अलग से solve करना है, जब x मेरा लिख लेगा, तो यहाँ से 845 upon में क्या आजाए यहाँ से कट जाएगा, पांच बार में इसे जब डिवाइड किजेगा, तो हमारे पास यह इतना लिकल क्या जाएगा, यानि मैं यहाँ पर solve करता हूँ, x equal to 185 upon में क्या जाएगा, यहाँ से 10 आजाएगा, into में क्या जाएगा, 100 upon में क्या जाएगा, 65, जब इस चीज को हम लोग solve करेंगे, तो मेरे पास कितना जाएगा, 130 आ जाएगा, जो इसको क्या करना है, लिखा हुआ है, यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, a equal to x percent लिखा हुआ है, y b और यह इतना लिखा हुआ है, मैंनी जो मेरा जब से पहले value है, उसको रख लो, x प्रतिशत of y, equal to में क्या कर देना है, x upon में क्या करना है, 100 into में y कर देना है, उसके बाद equal to क्या करना है, y upon में 100 करना है, into में x कर देना, यह दूसरा condition हो गया, equal to मैंने, इसको जब हम लोग solve करेंगे, तो क्या हो जाएगा, y percent of x हो जाएगा, जब यहाँ से लिख लेगा, तो क्या हो जाएगा, a equal to b, यानि इन दोनों के बराबर होने वाला है, तो इसमें जो है option में रग्या हो जाएगा, e के साथ हो जाएगा, क्योंकि ऐसा condition इसमें दिया ही नहीं है, समझ में आप लोगों को दो question नजार आ रहे है, first era, second era, सबसे पहले आपको पहले वाले question को करना है, उसके बाद दूसरे करना है, क्या करना है, यहां पर लिखा है, subtraction, 40% of number, from the number, we get the result, 60, 30 आ रहे है, the number, जिसमें मेरे को वो number लिखाना है, तो जो मेरा number है, क्या करना है, subtraction करना है, कितना करना है, मुझे 40% करना है, और किसका करना है, x equal to 30 का है, आप लोग यहां से अराम से लिखा सकते है, x minus में क्या हो जाएगा, 40% की जगा पर क्या जाएगा, 100 आ जाएगा, x equal to क्या जाएगा, यहां से 30 आ जाएगा, यहां से 0 से 0 काटी है, यह कट जाएगा, 2 upon 5 आ जाएगा, यहां पर दोस्तों क्या था, x था equal to क्या है, यहां पर 30 है, अब देखे, यहां से जब मैं आगे जाँग तो घटेगा तो कितना जाएगा ठीदी X हो जाएगा equal to में मेरे पास क्या जाएगा 30 जाएगा अब यहां से करते हैं हम लोग cross multiply ऐसे ऐसे तीरशा तीरशी गुना किया जाता है आप लोगों की पता है या तो यहां से आप लोग X बाहर लिका लो X जब बाहर लिका लोगे तो क्या हो जाएगा 30 upon में क्या हो जाएगा 5 upon में 3 हो जाएगा यहां से जब आप लोग किजिएगा तो एकदम clear answer आने वाला है 50 है ना कोई करने का तरीका क्या था इसमें सबसे पहले आप लोग लेट कर लिजे कि एक दो यहां पर दिखा वेदा sum of two number two number दिया हुआ है पहला जो हो जाएगा X हो जाएगा दूसरा क्या हो जाएगा Y हो जाएगा अब देखे दोनों को क्या लिकालना है मुझे sum लिकालना है उपर वाले में मुझे subtract करना था लेकिन इन दोनों का मुझे sum लिकालना है तो X plus Y equal to क्या हो जाएगा 28 upon में 25 हो जाएगा इंटू में क्या हो जाएगा मेरा X हो जाएगा क्योंकि first number का multiply करना है और इसमें first number कौन सा है ये वाला है और second number जो होगा मेरा ये वाला हो जाएगा अब देखे जब आगे चलूँगा तो यहां से क्या लिका जाएगा Y equal to 28 upon में 25 यहां से X minus में X कर देंगे क्योंकि इस वाले X को यहां से ले जाके minus कर देंगे अब यहां से जब आगे बढ़ेंगे तो क्या होगा यह कट भी जाएगा कटेगा तो यह क्या जाएगा Y upon में 3 upon में क्या जाएगा 25 आजाएगा X आजाएगा समझ में आ रहा है यहां से यह चीज क्लियर हो जाएगा अब जब मैं X upon में Y करने जाऊँगा तो यह जो चीज बचेगा क्या हो जाएगा 3 upon में 25 upon में कितना हो जाएगा 100 हो जाएगा इससे कर जाएगा 4 बार में 4 में से multiply कर देंगे आजाएगा 12 यानि यहां से जो answer लिकल के आएगा आपका 12% लिकल के आजाएगा यानि option number 1 आपका answer हो जाएगा हमें यहां पे दिखा हुए 20% student दिया हुआ है तो सबसे पहले हमें क्या करना है जो number of student है उसे क्या माल लेना है x माल लेना है number of student जो है हमारे पास कितने हो गए है x हो गए है अब ज़रा यह बताना है कि यहां पे 20% student जो है 8 year से कम है तो जो भी मेरा अपने आप में होता है percentage वो कितना होता है वो अपने आप में होता है 100, 100 में से क्या करना है 20% को माइनस कर देना है तो यहां से x equal to कितना आ जाएगा मेरे पास 80% आ जाएगा और किसका आएगा, x का आएगा, क्योंकि x का मुझे लिखालना है 80% x का लिखाल गया है जब 80% का x लिखाल गया है तो अब यहां से बचा ही क्या है यहां से हम क्या लिख सकते है 80% of x equal to 48, 48 plus 2 upon 3 of 48 यानि मुझे इस 48 का ही लिखालना है क्योंकि 2 दो बार 48 लिखालना है तो मुझे उसी का 48 का लिखालना है जब मैं इसका solve करने जाऊंगा आगे तो मेरे पास क्या आजाएगा 80 upon 100 x equal to 80 जब यहां से मैं x लिखालोंगा इस 80 से इस 80 का बेड़ा पार लग जाएगा और x की जो value आजाएगी वो आजाएगी 100 जो की आपको option number e में दिया हुआ है अब चलिए next question के लिए मैं आपको बताता हूँ कैसे solve करना है यहां पर 50% लिखा हूँ है loss लिखा हूँ है तो आप लोग जो लिखा हूँ है न सबसे पहले जो product है न उसको मालने ही जी x है x का कितने percent user है question number one वापिस से बता दो चलो बता देंगे कोई बात नहीं तो यहां से क्या हो रहा है 15% user है 15% of किसका user है x का minus क्या कर देंगे मैं 10% कर दूँगा of x equal to क्या हो जाएगा मेरे से यहां से 40 upon में क्या हो जाएगा 3 lakh दिया है न तो यहां पर lakh लिखे लो अब देखिए यहां से क्या जाएगा 5% of x equal to क्या जाएगा यहां पर 10 lakh आजाएगा 10 lakhs अब जब मैं x यहां से लिकालने जाओंगा तो मेरे पास क्या जाएगा 10 upon में 100 upon में क्या जाएगा 5 आजाएगा जो कि यहां से कट जाएगा दो बार में ऐस से multiply करेंगे तो कितना हो जाएगा 200 lakh ton हो जाएगा यानि 200 lakh ton का मतलब क्या हो जाएगा कौन सा मेरा answer चला जाएगा option number c के साथ चला जाएगा देखें यहां पर लिखावा a और b दो नंबर है सबसे पहले जो नंबर दिया हो उसे क्या लिखना है 5% of a plus में दिया है 4% of b equal to दिया है 2 upon में 3 हैना 2 ठर्ड लिखावा है तो यानि 2 upon में 3 हो गया यहां से 6 प्रतिशत of a plus में कितना दिया हुआ है 80 8% दिया हो ना 8% of b दिया हुआ है हैना बस इसी चीज़ को solve कर देना है कैसे करना है 5% 5 का मतलब 5 upon में 10 हो जाएगा किस की जगा पर रखना a की जगा पर यहां पर रख दीजे plus 4 upon में 100 कर दीजे b हो जाएगा यह वाला part equal to कर देना है क्या हो जाएगा यहां पर 2 upon में 3 अंदर क्या हो जाएगा 6 upon में 100 क्योंकि a है इसके साथ में तो a कर देना है plus में क्या हो जाएगा 8 upon में क्या कर देना है 100 यहां से आजाएगा इसके बाद आगर आप लोग इसे solve करोगे तो यहां से कट के आजाएगा तो यहां से कट जाएगा 1 upon में 20 a plus में यहां से कट जाएगा 2 upon में कितना जाएगा अराम से कोई दिकत वाली बात जो आएगा ना यहां से रेश्यो आजाएगा यानि चार अपॉन में 3 आजाएगा तो मुझे इसमें एंसर रेश्यो में दिया हुआ है तो इसको आप लोग रेश्यो 4 अपॉन में 3 कर सकते हो यह आपका एंसर हो जाएगा option number D क्लियर है option को कैसे लिखालना था student of hazard 2 लिखा हुआ यहां पे आप लोगों को देख रहा है ना तो यहां से आप लोग कैसे solve कर सकते हैं जो मेरा maximum जो number है उसे माल लीजे x है ना उसको माल लीजे x आएगा क्योंकि total जो maximum number है ना उसे x माल लो है ना जब यहां से जब इसे हम लो लोग x माल लेंगे तो मेरे पास क्या हाँजाएगा 33 percentage of x equal to क्याथा मेरे पास 125 अपन में क्या जाएगा 40 यहां से 33 अपन में क्या जाएगा 100 x on में क्या जाएगा 165 इनको आड़ कर दो यहां सेSee कलने जाऊगा आपके 5 या 6 question मैंने कराया जो कि दोस्तों आपके exam के point of view से बहुत important है यानि NTSC में दोस्तों ऐसे आपके question आते रहते हैं percentage से तो दोस्तों अगर आप लोगों को ये वीडियो सही में अच्छी लगी होगी तो अपने दोस्तों को share भी कीजिएगा और जिन दोस्तों ने अभी तक मेरे चैनल को subscribe नहीं किया है वो मेरे चैनल को subscribe कर लिजिएगा और bell icon को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरी आने वाली notification आप तक मिलती रहे आप तक जाती रहे तो दोस्तों मिलते हैं फिद्रेक्स रूडियो में तब तक के लिए थैंक्स दोस्तों